तो जी ये सूटते हाल है बाहर की भी खमोशी और अंधेरा कि भी जो लाइटर मैंने ओफ कर दिया है और ये इमान इमान हाई बोलो हाई फ्रेंड्स इमान डाल रही है बाहर चुडियों को चावल्स जैसे दिन निकलेगा तो चुडिया खा लेंगी असलाम लेकूं कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब ठीक होंगे और हम भी ठीक हैं तो जी इस दुआ के साथ लोका करते हैं आगाज और जी यहां पर मैं हुई थी जुम्ह के लिए रेड़ी नमास पड़ी थी जुम्ह की और उसके बाद की वीडियो बनाई थी तो बस आप जुम्ह था चुटी थी हजबेट भी घर में थे तो हम मैंने सोचा चलें अच्छे से बच्चों को भी रेड़ी कर लेती हूं खुद भी रेड़ी हो जाती हूं तो बस यहां पर तयार हुए हुए थे अलहमदलिल्ला नमास अदा कर ली थी जुम्ह की और बस अब खाना खाना था थोड़ी देर में तो और जी यहां मैंने काप के साथ थोड़ी सी वीडियो जो भी कपड़े वगरा पैने हैं और अभी इमान की लुग भी आपको दिखाती हूं और एहमद सोरा था उसकी वीडियो नहीं बनाई यह है मेरी प्रिंसिस यह भी रेड़ी हो गई थी और तो अच्छा लगता है जुम्ह वाले दिन तियार होना और अच्छे से रेड़ी ह इसलिए भी कि एक तो जुमा भी होता है और दूसरा वैसे ही लग रहा था बिलकुल के जैसे वाकी ऑद का पहला दिन है तो बस लग रहा था जैसे एक एद के लिए तयार हो रहे हैं तैयार इसलिए भी हो गए थी क्यूंकर खाना जो है वह बाहिर से मंगवाना था मैंने तो नहीं तो मैं भी साथ चलती है, अहमद भी साथ जाता है, लेकिन उसका टाइम था सोने का, वो लेटी सोया था, जोहर के टाइम ही वो सोया था, सारी राज से और सुबा वो जाग रहा था, तो बस इसलिए मैं और अहमद नहीं गए, तो हम घर्मी वेट कर रहे थे, वैसे चोटा है ना, तो फिर बच्चे के तो ख्याल करना पड़ता है, बच्चे को गर्मी लग जाती है, तो बस इसी वज़ा से उसका ख्याल करते हैं, तो हमने इमान की दादी के घर जाना था, तो वहां पर भी हम नहीं गए, सिर्फ इसी वज़ा से, के बच्चा एक तो सो रहा लेकिन हजबन शीरानी डलवाते को बहुत जादा मीठा हो जाता है, तो हमने इसे ऐसी नॉर्मल खाया, और चावल में मंगवायते मखलूबा, बहुत मज़े के होते हैं, और यह रूम की भी क्लेनिंग कर दिया, डन, और वह वाली नहीं वाली बैडशिट च्चे कर दिया, और यह दुली धी दूसरी पिछाती है, और देखें, आस आमान चैनल आने आपने कपड़े वी उसके यहां पहेक बहुक है, ट्रॉजर पहने रखतिए और सकल्ट उतार देती है, वे बाहर जाते हju पहनती है, और यह हping पढ़ है, इससे सुभा से अचैयार हुई है, उस legislation क यहां पर बना रही हूं रात का डिनर और सालन बना रही हूं सिंपल सा काली मिर्चों में बना रही हूं और हस्बन कह रहे थे कि बस रेड मिर्चे ना डालना काली मिर्चों में हलका सा बना लो तो बस वही बना रही थी सालन रात के डिनर के लिए और रोटी मंगवाली थी साथ बकाले से ही क्योंकि हस्बन कहा रहे थे मेरा बाहर जाने का मूर नहीं है तंदूर से रोटी लाने का तो बस हमने जो है ना सिंपल बकाले से ही रोटी मंगवाली थी सालन के साथ और दुपहर के चावल भी थे वो गरम करऊंगे दुपहर को हजबन ज्यादा लेकर आए थे क्योंकि कोई आई जाता है जुमेगा टाइम होता है जुमेगा दिन होता है चुटी होती है तो बस उन्हें था शायद कोई आना जाए तो इसलिए वो ज्यादा लेकर और हमने जो है ना वो दुपहर वाले भी बच कहे थे और ये भी जो है वो बच गए थे नहीं खाये थे तो बस अब भी गरम करूंगी और जी यह है डिनर और मैंने यहां पर जो है वो लगा दिया था सुफरे पर सब कुछ सालन है चिकन है चावल है रोटी है अलहमदुलिल् में आगे हैं रो एक इनको भूक लग रही है कि मां मेरे पास है और यहां पर टाइम हो रहा है रात के एग बज रहा है और मैं चाय बना कर पी रही हुँ फारी को कर तो मैं दो पी नहीं है चाहे काने के बाद ही पीती हूं तो बस हब खाना वगीरा तो खाए वे कापी देर हुगी थी अपना आघ और बस कि यहांपर चाहे पीती हूं, चाहे बना रही नीजुख्टी झाय टेमारी इजद Gibson अखनए हुआ ही U9 सब्सक्यगारी का तो नीजह टो तो जी ये सूते हाल है बाइर की भी खमोशी और अंधेरा चाई डालते हैं तफ में क्लीनिंग गळा करके चाहे बना लिए और ना मैंने लाइटे ओफ कर दी है इस रूम में और पैट के पिते हैं चाहे ना दिया है और मैं आप जो है ना डॉर जो है वो बंद कर दूँगी ताके रूम ठंडा हो जाए और उस कमरे में सो रहे हैं हस्बें तो जी उस रूम में सो रहे हैं हस्बें तो इसलिए हम इस यह पर बैठेंगे मेरे यहां पे सकुन कर रहे हैं माशाल्ला से एमाद अभी लेड गया था और उठ गया है और जी husband वहाँ rest कर रहे हैं हम यहाँ पर बैठे हुएं क्योंकि बच्चे जाग रहे थे मैंने कर शोर करेंगे तो मैंने ना सारी light शायटे बुझा दी हैं और मैं बच्चों को यहाँ ले आई हूँ चाँ तो जी यह था हमारा आज का व्लोग और अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा अपने वर्टसेप ग्रूप में और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज सब्सक्राइब कर ले इसके इलावा स्टे हेल्दी, स्टे सेफ, स्टे पॉजिटिव और मज़े में रहिए, खुश रहिए हमें भी दुआओं में याद रखिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें और बस यहां पर अहमत की नीन का टाइम होगया और वो सोने की त्यारी कर रहा है और बस तो ज़रूर लाइक कीजिएगा जाते जाते मेरे व्लोग को फिर मिलेंगे इन्शाला एक नई वीडियो के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखें अल्ला हाफिज बाबाई अतला हम सबका हामी और नासिर हो और हमें दुनिया और आखरती खुशिया नसी फर्माएं आमें